दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ हमने एक put option को बाई किया हुआ है और हम अभी लॉस में ये दिखा रहा है स्क्रीन पे। तो हम इसमें Stoploss कैसे लगा सकते हैं ये हम देखने वाले हैं और साथ में हम ये भी देखेंगे कि हम अपने Stoploss को ट्रेल कैसे कर सकते हैं। तो अगर हमें Stoploss लगाना है यहाँ पर, तो देखिए हमें अभी लॉस ये हमारा बढ़ता जा रहा है, तो हमें यहाँ Stoploss लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम Stoploss नहीं लगाएंगे तो हमें ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है स्क्वायर ऑफ का, नीचे की तरफ आ रहा है, बट अभी जो हमारी बाइंग पोजीशन है वो हमारी 176 की है, जो एवरेज प्राइस है बाइंग का। तो हम इसमें कम से कम 20 पॉइंट का Stoploss लगाते हैं। तो स्क्वायर ऑफ पे हम क्लिक कर लेते हैं, then ये सेल वाला विंडो ओपन हो जाता है। अभी ये मार्केट सेलेक्ट है, तो हमें यहाँ पर Stop Loss लिमिट वाला सिलेक्ट कर लेना है। तो ये हमने Stop Loss लिमिट जैसे सिलेक्ट किया तो आपके सामने ये दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक प्राइस एक ट्रिगर प्राइस। तो सबसे पहले हमें ट्रिगर प्राइस भरना है। जैसे हम 20 पॉइंट का Stoploss लेना चाहते हैं तो हमारा 175, 176 के आसपास हमारा बाइंग प्राइस है, तो हम यहाँ 20 पॉइंट कम का 155 का यहाँ ट्रिगर प्राइस लगा देते हैं। जैसे ही इस प्राइस पे आएगा तो हमारा ऑर्डर ट्रिगर्ड हो जाएगा और यहाँ हमें लिखना है लिमिट प्राइस। लिमिट प्राइस में हम इससे कम का भाव डालेंगे, जो भी हम ट्रिगर प्राइस डाल रहे हैं, तो हम यहाँ 150 का प्राइस भर देते हैं। तो हमने ये प्राइस भर दिया है और अब रिव्यू कर लेते हैं। रिव्यू ऑर्डर पर हम क्लिक करते हैं, then cell कर देते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे हमारा ट्रिगर पेंडिंग वाला एक ऑर्डर शो हो रहा है, जो कि हमारा ये Stoploss है। ये हमारा Stoploss प्लेस हो चुका है, ट्रिगर पेंडिंग है। जब भी 155 का जो प्राइस आएगा तो हमारा ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा। अब हमने इस पर क्लिक किया तो हम यहाँ से अपनी मॉडिफाई भी कर सकते हैं अगर हमें अपना Stoploss को मॉडिफाई करना है। तो जैसे हमने ट्रिगर प्राइस 155 डाला हुआ है तो हम इसे चेंज भी कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे हम इसे और कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, तो 154 कर दिया है और यहाँ 151 कर देते हैं। मतलब आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, बट सेल लिमिट प्राइस जो है हमेशा कम होना चाहिए। तो रिव्यू कर देते हैं, then cell कर देते हैं। तो आप ये देखेंगे हमारा जो ट्रिगर पेंडिंग वाला ऑर्डर था, जो Stoploss था, हमारा मॉडिफाई हो चुका है। अब यहाँ देखेंगे लिमिट प्राइस हमारा 151 दिखा रहा है और 154 हमारा ये ट्रिगर प्राइस दिखा रहा है। SL Limit का ऑर्डर हमारा ये लग चुका है। तो इस सिंपल तरीके से आप Stop Loss लिमिट वाला Stoploss लगा सकते हैं। इससे दोस्तों बहुत बेनिफिट है। अगर हम लॉस में जाते हैं तो हमारी पोजीशन लॉस के साथ कट जाती है, जो भी हमने ट्रिगर प्राइस डाला है, या जैसी ट्रिगर प्राइस ट्रिगर होता है तो जो हमने लिमिट प्राइस डाला है, इन दोनों के बीच में किसी भी भाव पे हमारा ऑर्डर लग जाता है और हम अपने पोजीशन से बाहर हो जाते हैं। तो दोस्तों Stoploss के साथ काम करना है ताकि हमारा फंड सेव रह सके। तो चलिए तो दोस्तों थोड़ी देर में आते हैं, देखते हैं अगर हमें अपने Stoploss को ट्रेल करना है तो कैसे करेंगे। थोड़ी देर बाद आते हैं।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं थोड़ी देर बाद, अब देखते हैं हम अपनी पोजीशन को कि क्या पोजीशन चल रही है। तो पहले तो हमारा लॉस में चल रहा था, अभी पोर्टफोलियो में जाके चेक करते हैं एक बार। पोर्टफोलियो में जाके हम चेक करेंगे तो हमारी पोजीशन शो हो जाएगी। अभी देखिए प्रॉफिट में है, तो जैसे जैसे हम अपने प्रॉफिट की तरफ जा रहे हैं तो हम अपने प्रॉफिट को भी सेव कर सकते हैं और Stoploss को ट्रेल करके ऊपर की तरफ ला सकते हैं। तो चलिए हम कैसे ट्रेल करना है वो भी देख लेते हैं। ये जैसे हमारा Stoploss है उस पर हम क्लिक करेंगे, then modify पे हमें जाना है। अभी जैसा कि आप प्राइस देख रहे हैं 191 आ चुका है, तो हम पूरा ट्रेल करके देखते हैं अपने जो Stoploss का प्राइस है हम ऊपर की तरफ ले आएंगे। तो यहाँ मॉडिफाई पे जाना है हमें, मॉडिफाई पे क्लिक कर लेते हैं। Then आप देखेंगे ट्रिगर प्राइस ये है 154 और लिमिट प्राइस 151 है, तो इसे चेंज कर लेते हैं। जो हमारी कॉस्ट है 175, 176, तो यहीं ले आते हैं ताकि हमें लॉस ना हो। 175 हमने ट्रिगर प्राइस लिख दिया है और यहाँ सेल प्राइस हम लिमिट प्राइस डाल देते हैं 173। तो हम इसे अब सेल कर देते हैं। आप यहाँ देखेंगे कि ये ट्रिगर पेंडिंग अभी भी दिखा रहा है हमारा ऑर्डर। 176 पर हमारा बाय है और 173, 174 पर जो भी अगर एग्जिट होता है तो हम बिना लॉस के बाहर हो जाएंगे। छोटा मोटा लॉस, माइनर सा लॉस होगा, मिनिमम लॉस होगा अगर ये हमारी पोजीशन कट जाती है तो। तो जैसे जैसे हमारा प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है हम अपने Stoploss को ऊपर की तरफ लेते आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपना Stoploss को ट्रेल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर जैसे कि ये हमारी अभी पोजीशन बनी हुई है, अगर हम एग्ज़िट करना चाहते हैं अपनी इस वाली पोजीशन से तो कैसे एग्ज़िट करना है वो हम वो भी देख लेते हैं। अभी जैसे हम प्रॉफिट में चल रहे हैं, हम चाहते हैं कि हम अपनी पोजीशन से एग्ज़िट हो जाएं, तो हमें क्या करना है, हम सबसे पहले अपने जो Stoploss है उसे हम कैंसिल करते हैं। इसे हम कैंसिल कर देते हैं। कैंसिल पर क्लिक करना है, then yes करना है, तो हमारा ऑर्डर ये कैंसिल हो चुका है। और अब हम जाते हैं पोर्टफोलियो में। पोर्टफोलियो में आ चुके हैं, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो सेम विंडो ओपन हो जाती है। स्क्वायर ऑफ पे जाना है दोस्तों, हमें स्क्वायर ऑफ पे आ चुके हैं और जैसा कि अभी ये करंट प्राइस ये वाला चल रहा है और नीचे अभी हमारा मार्केट सेलेक्ट है, तो हमें ये लिमिट सेलेक्ट कर लेना है। लिमिट हम पर्टिकुलर किसी लिमिट प्राइस पर सेल करना चाहते हैं तो हम यहाँ वो प्राइस डाल सकते हैं। जैसे हम 200 पे सेल करना चाहते हैं तो हमने 200 प्राइस डाल दिया है और रिव्यू ऑर्डर कर लेते हैं, then sell कर देते हैं। तो आप देखेंगे ये हमारा ऑर्डर ओपन में दिखा रहा है 200 के प्राइस पे। तो जब भी 200 प्राइस आएगा तो हमारा ये सेल हो जाएगा। अगर आपको इस ऑर्डर को भी मॉडिफाई करना है, आप चाहते हैं कि जो हम आपने टारगेट प्राइस डाला है, जो डाला है उसे चेंज करना है, आप उसे कम और ज़्यादा कर सकते हैं। सेम वही मॉडिफाई में जाके आप यहाँ से प्राइस को चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर हम 205 कर दें तो जब प्राइस 205 पे आएगा तो तब हमारा ऑर्डर ये एग्जिट होगा। इसे हम as a target price, target order भी बोल सकते हैं।
जैसे हमारा पहले 200 था, अब 205 था। अगर हम इसे, जो हमारा लिमिट प्राइस है, अगर हम इसे मार्केट करके, जैसे यहाँ अभी मार्केट कर दें इसे, तो आप यहाँ अगर इसे रिव्यू कर दें तो हमारा इस प्राइस पे जो मार्केट प्राइस है उस पर एग्जिट हो जाएगा। फ़िलहाल हम इसे इसी प्राइस पर रहने देते हैं जो हमने 200 प्राइस ये डाला हुआ है। आप यहाँ देखेंगे 200 प्राइस जो हमने एज ए टारगेट ये सेट किया हुआ है। तो जब भी 200 प्राइस आएगा उस पर हम बाहर हो जाएंगे विद प्रॉफिट के साथ। तो दोस्तों इस तरीके से आप ऑप्शंस में Stop Loss लगा सकते हैं और साथ में अपने Stop Loss को ट्रेल कर सकते हैं एंड आप अपने प्रॉफिट को भी सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना ना भूलें और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।